Very good afternoon to all of you friends स्वागत है आपके अपने YouTube channel competition news में। दोस्तों उनहत्तर शिक्षक भर्ती की पल पल की अपडेट आपके अपने चैनल Competition News के माध्यम से आप लोगों को दी जाती है। दोस्तों, बहुत बड़ी खबर के विषय में आप लोगों को बताने वाला हूँ। सुनवाई शुरू हो चुकी है और शिक्षा मित्रों की तरफ़ से जितने भी वकील थे दोस्तों, उनकी बहस खत्म हो चुकी है दोस्तों। तो बड़ी खबर यहाँ पे मिल रही है और दोस्तों, आज पूरे पूरे चांस यहाँ पे लग रहे हैं। आज नहीं तो कल यहाँ पे जो ऑर्डर है वो रिजर्व हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों इस समय मोर्चा संभाले हुए हैं बीटीसी और बीएड के वकील। तो आप लोगों को बताने वाला हूँ इस समय कोर्ट में क्या चल रहा है। फ़िलहाल दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ, परिहार सर ने आज बहस की और उसमें दोस्तों उनके द्वारा बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देश में यहाँ पे दो लगातार भर्ती करवाने का निर्देश था तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ में चालीस पैंतालीस कट ऑफ़ रखी गई थी, लेकिन उनहत्तर हज़ार में कोई भी कट ऑफ़ नहीं रखी गई, जिसकी वजह से शिक्षा मित्रों का दोस्तों यहाँ पे कहना था कि इस वाली भर्ती में भी चालीस पैंतालीस कट ऑफ़ रखी जाए, क्योंकि कोई भी कट ऑफ़ नहीं लगने के कारण यहाँ पे शिक्षा मित्रों में दोस्तों एक बात यहाँ पे फैल गई थी कि इस वाली भर्ती में भी 40-45 कट ऑफ़ होगी तो ऐसा यहाँ पे शिक्षा मित्रों के दोस्तों वकीलों का कहना था। इसके बाद दोस्तों उनके द्वारा यहाँ पे लीगल ग्राउंड पे चर्चा करने की दोस्तों बात यहाँ पे जज साहब के द्वारा की गई और कोई भी आर्गुमेंट रिपीट ना करने की बात जज साहब के द्वारा दोहराई गई। इसके बाद दोस्तों परिहार सर ज़्यादा देर तक नहीं टिक पाए और उन्होंने दोस्तों अपना लिखित सबमिशन कर दिया। इसके बाद दोस्तों शिक्षा मित्रों के वकील आए, एक जूनियर वकील आए, उन्होंने दस मिनट का दोस्तों अतिरिक्त समय मांगा। और अतिरिक्त समय मांगने के बाद दोस्तों उन्होंने फिर से 40-45 का बचाव करना शुरू कर दिया और 10 मिनट के बाद दोस्तों जो ये जूनियर वकील थे शिक्षा मित्रों की तरफ़ से, इनकी भी बहस दोस्तों खत्म हो गई। तो इस तरीके से दोस्तों शिक्षा मित्र के जितने भी वकील थे दोस्तों उन सबकी बहस खत्म हो चुकी है और इस समय दोस्तों कालिया सर रिजॉइंडर पे बहस कर रहे हैं और एनसीटीई के गाइडलाइंस के बारे में दोस्तों यहाँ पे कुछ बताया जा रहा है। मैं आप लोगों को बता देता हूँ दोस्तों जो कालिया सर है वो बहस कर रहे हैं कि टेट में भी 50 पचपन परसेंट और साठ परसेंट आने का प्रावधान है, लेकिन जो शिक्षा मित्र हैं वो यहाँ पे तीस चालीस की मांग कर रहे हैं। बिल्कुल अनुचित है यहाँ पे एनसीटीई की गाइडलाइंस पे कालिया सर दोस्तों बहस कर रहे हैं, यानी कि साठ पैंसठ का बचाव यहाँ पे किया जा रहा है। तो दोस्तों अच्छी खबर यहाँ पे मिल रही है कि अब जल्दी से जल्दी यहाँ पे जो ऑर्डर है वो रिजर्व हो जाएगा और जल्दी से जल्दी इसका जो है परिणाम भी दोस्तों आ जाएगा। फ़िलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही, आगे कुछ अपडेट होती है तो सबसे पहले आप लोगों को दी जाएगी। फ़िलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।